हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 फ़ोन में आप लोग alarm को कैसे लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 फ़ोन है और इस फ़ोन में आप लोगों को alarm को लगाना है, मतलब जो है आपको सुबह जल्दी उठना है या आपको जो है कुछ काम है, तो इसलिए जो आप लोग alarm को लगाना चाहते हो ताकि आपको जो है अलर्ट हो जाओ उस काम के लिए, या आप लोग आपने जो है कुछ रूटीन वगैरह बनाए हैं तो रूटीन के हिसाब से जो है आप लोगों को alarm को सेट करना है। आप लोग जो अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग alarm को लगा सकते हो। तो कैसे आप लोग alarm को लगाओगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। alarm को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने ऐप लिस्ट को ओपन कर लेना है। ऐप लिस्ट ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा गाइस, क्लॉक का, देख सकते हैं। तो इस क्लॉक के एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक alarm का ऑप्शन देखने को मिलेगा। नीचे बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन आपको आना है इस alarm के ऑप्शन पे। alarm के ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पर एक प्लस का ऑप्शन होगा, प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर टाइमर आ जाएगा। तो जितने बजे आपको alarm लगाना है, मान लीजिए मुझे सुबह पाँच बजे लगाना है तो यहाँ पर पाँच डालेंगे और यहाँ पर इसको जीरो जीरो कर देंगे। तो करने के बाद ए एम पी एम जो भी लगता है उसको लगा देंगे। लगाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं जो राइट वाला ऑप्शन है, इस राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख सकते हैं alarm जो है वो लग चुका है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर से आप लोग प्लस बटन पे क्लिक करके और ढेर सारे alarm को लगा सकते हो एक साथ में। तो कुछ इस तरीके से जो आप लोग अपने Infinix Smart 8 फ़ोन में alarm को सेट कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।